नमस्ते। दोस्तों, मैं हमेशा ये सोचता था कि टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है तो तो टेक्नोलॉजी मुझे ये क्यों नहीं बताती कि अगर मेरे पास एक कोई चिड़िया की फ़ोटो है तो वो चिड़िया का नाम क्या है? ये मैं हमेशा सोचता था, लेकिन अभी ये संभव हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि मुंबई की जो नामी संस्था है बॉम्बे नॅचरल हिस्ट्री सोसाइटी, इन्होंने एक बहुत ही अच्छा ऐप बनाया हुआ है जो कि एंड्रॉयड फ़ोन तथा आईफोन पे चलता है, जिसका नाम है इंटरनेट ऑफ बर्ड्स। वो बनाया हुआ है। आ, वो जो ऐप है वो आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से है ये इंटरनेट ऑफ बर्ड जो है, ये ये नई टेक्नोलॉजी यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस टेक्नोलॉजी पे चलता है। और मुंबई की एक बहुत ही फेमस संस्था है एक्सेंचर लैब, जो कि सॉफ्टवेयर बनाती है, उन्होंने ये app Bombay natural history society के लिए बनाया है। तो ये जो आपको इंटरनेट ऑफ बर्ड्स अभी मेरे मोबाइल पे दिख रहा है, ये जो उल्लू दिख रहा है, इस पर नीचे लिखा है क्लिक। अगर इससे आप क्लिक करोगे तो आपको कोई भी बर्ड की फ़ोटो अगर आपके पास है वो फ़ोटो आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। अभी तो मेरे सामने कोई बर्ड या चिड़िया नहीं है, इसलिए मैं एक किताब से ये बर्ड की फ़ोटो क्लिक करने जा रहा हूँ और इस ऐप को पूछने वाला हूँ कि ये बर्ड की नाम क्या है। अभी देखिए इसमें क्रॉप ऑप्शन आ गया, इसलिए कि आजू बाजू में जो चीज़ें वो अपने को हटाना है और सिर्फ चिड़िया उसको ऐप को दिखनी चाहिए ताकि ये जो मशीन है वो कंफ्यूज ना हो। अब इस इसको हमने क्रॉप किया है और ये क्रॉप पे मैं क्लिक करता हूँ और अभी देखिए इंटरनेट ऑफ बर्ड्स ने हमको जवाब दिया है, this bird is red wattled lapwing, यानी कि ये टिटहरी यानी कि एक लैपविंग की एक प्रजाति है जो कि सारे भारत में पाई जाती है। इस तरह से इसने हमको सही जवाब दिया है। और एक बार हम इसका टेस्ट लेते हैं कि दूसरा एक और बर्ड, इस बार भी जब जबकि मेरे पास कोई बर्ड अब है नहीं, मैं जंगल में तो हूँ नहीं, तो और किताब की और एक तस्वीर को हम क्लिक करते हैं और दे पूछते हैं इस ऐप को कि ये बर्ड की नाम क्या है। फिर से इसको हमने क्लिक कर लिया। अभी हम इसको फिर से क्रॉप करते हैं ताकि ये कंफ्यूज ना हो और पूछते हैं कि ये बर्ड की नाम क्या है। ये देखिए इंटरनेट ऑफ बर्ड्स ने बताया, I am not sure but the bird could be Asian green bee eater. ये भी बहुत सही, हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन ऐप को थोड़ा शक था इसलिए उसने कहा इस तरह से हमको जवाब दिया है। दोनों बर्ड्स के नाम सही है। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ऐप है, आप आपके मोबाइल फ़ोन में एंड्रॉयड फ़ोन हो या आईफोन हो उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, विनती है कि प्लीज़ ये एंड्रॉयड ऐप के बारे में आप अपने दोस्तों से भी बताइए, दोस्तों को भी बताइए, ये ये मेरा वीडियो फॉरवर्ड कीजिए। और आ, और कोई एक चीज़ मैं बोलना भूल गया कि ये ये जो ऐप है ये फ्री है और आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें इंडिया में पाए जाने वाली 600 प्रजातियों के पक्षियों को ये ऐप पहचान सकता है। मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपका बर्ड, आपकी चिड़िया की फ़ोटो ये ऐप ने आइडेंटिफाई नहीं की, तो ये हो सकता है कि हमने उस ऐप को आर्टिफिशिअल इंटेलिजेंस द्वारा उसको ट्रेन नहीं किया हुआ है। हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ ऐसी प्रजातियों की फ़ोटो आप हमें internet of birds at the rate B N H S dot O R G ये ईमेल I D पे भेजिए, ताकि इस ऐप को हम इम्प्रूव कर सकें और हमारे इंडिया के बर्ड्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। बहुत बहुत धन्यवाद। Please forward to your friends. Thank you again.